हमारे सहयोगी ललित नारायण कांडपाल हमसे न्यूज़ रूम से जुड़े, सीधे ललित का रुख करेंगे। ललित, अगर हम इस वक्त देखें, हम यहाँ पर डिजिटल पेमेंट की बात कर रहे थे। एक समय था नोटबंदी का जब डिजिटल पेमेंट में उठाव आया था, और एक समय है अब कोरोना वायरस का जब वापस से नोटबंदी के बाद का ये जो दौर है डिजिटल पेमेंट का, ये लौट रहा है। नोटबंदी के बाद में जब हम आज डिजिटल पेमेंट को बढ़ावा दे रहे हैं तो कह सकते हैं कि कोरोना से बचाव का एक ये भी बहुत बड़ा हथियार है।
जी बिल्कुल, डिजिटल पेमेंट <clears throat> करने को लेकर सरकार लगातार अपनी तरफ से पूरी कोशिश तो करती ही है, सरकार प्रमोट भी करती है उसे, लेकिन कोरोना वायरस ने जिस तरह से लगातार हमारे लाइफस्टाइल पर असर डाल रहा है, तो एक बार वो इस बात के लिए भी इंसिस्ट कर रहा है कोरोना वायरस हमें कि आप डिजिटल पेमेंट कीजिए, नोटों पर लेन देन जो है, नोटों पर जो नोटों का ट्रांजैक्शन है वो कम से कम करिए ताकि किसी भी तरह की स्थिति से आराम से निपटा जा सके और वायरस का संक्रमण कम से कम हो सके।
हम्म। हम्म। जी।
इस बात का हमको विशेष तौर पर ध्यान रखना होगा, क्योंकि जिस तरह के घटनाक्रम लगातार हम देख रहे हैं, बढ़ रहे हैं, तो ऐसे में कोई इस बात की संभावना जिस तरह से आरबीआई ने जताई है कि अगर आप कम करेंगे तो निश्चित तौर पर संक्रमण का स्तर कम होगा। और लगभग सभी विभाग ये देख रहे हैं कि आपके स्तर पर जो भी चीज़ हो, आपके स्तर पर जो भी मामला है, यानी मान लीजिए वो एमएचआरडी का मामला हो, शिक्षा का मामला हो, स्वास्थ्य का मामला हो और टेक्नोलॉजी का मामला हो, हर आदमी की जगह से ये बात कही जा रही है कि उन चीज़ों को, किसी भी चीज़ को छूने से पहले इस बात को आश्वस्त रहिए कि जिस चीज़ को आप छूने जा रहे हैं वो अपने आप में एक तरह से सुरक्षित हो।
हम्म। हम्म।
क्योंकि देखिए, सावधानी बेहद ज़रूरी है।
बिल्कुल।
अगर सावधानी हमने ले ली तो निश्चित तौर पर हम इस बीमारी को स्टेज टू तक पर ही रोक सकते हैं, जो कि हमारे लिए बड़ी बात होगी। जी।
ललित, एक चीज है कि दिहाड़ी मजदूरों के भरण पोषण का जो पैसा है वो योगी सरकार देगी, ये फैसला लिया गया है उत्तर प्रदेश में। कह सकते हैं कि एक ऐसा फैसला है जो बाकी सरकारों को भी लेना चाहिए, क्योंकि इस फैसले की हर जगह तारीफ हो रही है, क्योंकि दिहाड़ी मजदूरों के लिए उनकी रोजी रोटी, उनका बाहर जाना ही होता है। ऐसे में इस तरीके के फैसले बाकी गवर्नमेंट्स को भी लेने चाहिए।
जी बिल्कुल, देखिए सरकार ने अपनी तरफ से ये कदम उठाया है क्योंकि सरकार जान रही है कि अगर आ, वो ये गाइडलाइन जारी कर रही है, क्योंकि दिहाड़ी मजदूरों के स्तर पर वर्क फ्रॉम होम जैसी स्थिति नहीं होती है, क्योंकि फैक्ट्री वाले जो लोग हों या दूसरे लोग हों उनके लिए वर्क फ्रॉम होम जैसी स्थिति नहीं है, क्योंकि प्रोडक्शन लेवल में हमने अक्सर ये देखा है कि प्रोडक्शन लेवल में वर्क फ्रॉम होम नहीं हो सकता।
जी। हम्म। हम्म।
प्रोडक्शन में आपको कंपनी में आना ही पड़ेगा, माल को तैयार करना ही पड़ेगा, उसको पैक करना ही पड़ेगा, उसके बाद आगे भेजना ही पड़ेगा।
जी।
तो ऐसे में सरकार ये जान रही है कि अगर कंपनी बंद होती है संक्रमण के कारण किसी भी स्थिति के लिए, तो वो उनको मुआवजा देगी और सरकार उनको एक तरह का डेली वेजेस देंगी ताकि उनका नुकसान ना हो, उनके लिए परेशानी ना हो।
हम्म।
जी।
ललित, पांच लाख रेस्टोरेंट्स जो है वो इकतीस मार्च तक बंद रहने वाले हैं। साठ प्रतिशत से ज्यादा जो रेल यात्राएं हैं उन्हें कैंसिल कर दिया गया है। अर्थव्यवस्था इतनी बुरी तरीके से इस वक्त चरमराई है, बाकायदा पूरी दुनिया की चरमराई है। लेकिन अगर हम बात करें इंडिया की तो हम वैसे ही एक इकोनॉमी जो ब्रेकडाउन था उसके दौर से गुजर रहे थे, और एक बार फिर से अगर हम बाजार की बात करें तो बाजार पूरी तरीके से खाली हो चुके हैं, लोगों के हाथ खाली हो रहे हैं।
देखिए, बिल्कुल निश्चित तौर पर ये कहा जा सकता है कि इकोनॉमी के लिए कोरोना एक तरह से बहुत इकोनॉमी की रीढ़ तोड़ कर रख दी है इस कोरोना ने, और महज भारत की नहीं बल्कि दुनिया भर के देशों की।
जी। हम्म।
और जिस तरह से लगातार हम देख रहे हैं दुनिया भर के बाज़ारों से खबर आ रही है कि वहाँ के बाज़ारों की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, अर्थव्यवस्था को संभलने में पाँच साल लगेंगे, दस साल लगेंगे, तो निश्चित तौर पर अपने आप में, लेकिन गौरांशी इस बात को हमें समझना होगा कि अगर आज हमने अपने लोगों की जान की जान की रक्षा कर ली तो निश्चित तौर पर हम उसका जो आकलन आज हम लगा रहे हैं कि हम पाँच साल में कर पाएंगे, दस साल में कर पाएंगे, मुझे लगता है कि अगर देश साथ खड़ा होगा तो हम इसको फिर से एक बार बहुत जल्दी कवर कर सकते हैं, क्योंकि कई देशों ने ऐसा करके दिखाया है।
हम्म। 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 जी।
तो कुल मिलाकर देखिए, समझने की बात इस वक्त यह है कि इस वक्त की सबसे बड़ी प्रायोरिटी है कोरोना को बचाना, कोरोना को भगाना और कोरोना से बचकर रहना।
बिल्कुल। हम्म।
तो ये अगर हम प्रायोरिटी पर पूरे हो जाते हैं तो निश्चित तौर पर कहा जा सकता है कि कोरोना से बचाव का जो तरीका होगा वो निश्चित तौर पर हमारे लिए कारगर होगा और हमारी अर्थव्यवस्था उससे और मजबूत होगी। जी।
जी बिल्कुल सही कहा आपने ललित। और अब समय आ चुका है कि हमें मिलकर कोरोना के खिलाफ जंग लड़नी होगी। और जिस तरीके से हम तस्वीर भी सामने देख रहे हैं, सरकार का पूरा सहयोग राज्य सरकारें कर रही हैं और राज्य सरकारों का पूरा सहयोग आम जनता कर रही है। ऐसे में कोरोना से जो लड़ाई है वो मुश्किल जरूर है, लेकिन कहीं ना कहीं हम इसे आसान बनाने में लगे हुए हैं। बहुत बहुत शुक्रिया ललित हमसे जुड़ने के लिए तमाम जानकारी।